Hello students, welcome to my YouTube channel Home Education. Today I am going to give simple Hindi explanation of the poem, a photograph. This poem is composed by Shirley Tarlson, who is a great poetess. आईए पहला इस्टेंजा पर ध्यान दें. पहला इस्टेंजा में कवित्री जी कहती हैं, The Cardboard shows me how it was when the two girl cousins went paddling. कवित्री जी कहती हैं कि उनके घर में लगा हुआ Cardboard, जो की एक प्रकार का फोटो का फ्रेम होता है, जिस पर फोटो चिपकी हुई है, फोटो लगी हुई है, वो Cardboard पे लगी हुई फोटो ये दरसाती है, ये दिखाती है. कि किस तरीके से दो कजन बहने समुंद्र की यात्रा करने गई हुई थी, इच वन होल्डिंग वन आप माइ मदर्स हैंड इन बहनों ने, इन कजन बहनों ने, मेरी मा का हाथ पकड़ा हुआ था, एंड शी दा बिग गर और मेरी मा जो की सबसे बड़ी थी, सम ट्वल्व एर्स आर सो, उनकी एज लगभग बारा साल के आस पास की रही होगी, आल थ्री स्टूड इस्टिल टू स्माइल थू दियर हेर, एट दा अंकल विद दा कैमरा, ये तीनों बहने, सांद खड़ी हुई थी, मुस्कुरा रही थी, और उनके बाल हवा से लहरा रहे थे, और एक अंकल जी, अपने कैमरे से फोटो क्लिप किये थे, फोटो कीचे थे, कवित्री जी कहती हैं कि ये मेरी मम्मी का बहुत ही प्यारा वाला चेहरा था, बहुत ही क्यूट चेहरा था, बहुत ही स्वीट चेहरा था, ये उस समय का चेहरा था, जब मैं पैदा भी नहीं हुई थी, अर्थात उस समय कवी की माही जो है बारा साल की थी And the sea which appears to have changed less was their terribly transient feet कवी जी आगे बोलती हैं कि ये जो सागर है जो की आज भी है जो की उतना बदला नहीं है लेकिन इसी सागर ने उन लोगों का पैर बहुत ही भयानक रूप से धुल दिया था तो ये था पहला इस्टेंजा और आप दूसरे इस्टेंजा कर ध्यान दिजिए Some 20-30 years later She had laughed at the snapshot कोई 20 या 30 साल बाद वह इस फोटो पर हस्ती है यानि कवी जी की जो मम्मी है वो इस फोटो को देख करके हस्ती है See Betty and Dolly, see head say And look how they dressed us for the beach और हस्ते हुए कवित्री से कहती है कवित्री उनकी बेटी है हस्ते हुए कवित्री से कहती है कि बेटी और Dolly को देखो ये बेटी और Dolly, ये दो कजन सिश्टर है बेटी और Dolly को देखो किस तरीके से बीच पर जाने के लिए उन लोगों ने किस तरीके का कपड़ा पहना है कैसा कपड़ा पहना है ये कविकी मम्मी कविक से ये कहना चाहती है कि उन लोगों का कपड़ा बहुत ही फणी लग रहा है बहुत अच्छा लग रहा है कविकी जो मम्मी थी उनको आनंद सी हालिडे में आता था यनि कि वो सागर के पास जा करके अपना हालिडे बिताती थी और खुश होती थी माई नीजहर लाफ्टर और जबकि मुझे जो खुशी मिलती थी वो मेरी मम्मी की हसी से ही खुशी मिलती थी बोथ राय विद्दा लेबर्ड इस अफ लास बहराल दोनों की खुशियां धीरे धीरे करते हुए खो गई है अंति मिस्टेंजा में कवित्री कहती है फिर कवित्री जी कहती है कि अब मेरी मम्मी को मरे हुए लगभग उतने वर्स हो गए जितने वर्स की वो उस फोटो में दिख रही थी अर्था लगभग 12 साल circumstance there is nothing to say at all और इन परिस्थितियों में अब कहने के लिए कुछ नहीं बचा है कहने के लिए कुछ भी नहीं बचा है it's silence silence सिर्फ सन्नाटा है सन्नाटा है हर तरफ सन्नाटा है तो इस पोएम में कवित्री जी का कहने का ये अर्थ है कि समय बड़ा बलवान होता है समय के इसाब से सब कुछ चलता है कभी समय था उनकी मम्मी खुस थी और वो भी खुस थी और लेकिन आज उनकी मम्मी की डित हो चुकी है और फिर हर तरफ सन्नाटा है तो ये पोएम कैसी लगी छात्रों इस पोएम को अधिक से अधिक सेयर करिए क्लास 11 सीबियसी बोर्ड के लिए मेरे इस चैनल को अवस सब्सक्राइब करिए जैहिन